परिचय कोई भी वस्तू जिसमें द्रवेमान और आयतन हो उसे पदार्थ कहते हैं। पदार्थ को इस प्रकार भी परिभाशित किया जाता है कि जिस भी वस्तू में जड़त्व हो उसे पदार्थ कहते हैं। सभी ठोस, द्रव और गैसें, जिनसे आपका, आपके दैनिक जीवन में सामना होता है, वो किसी न किसी प्रकार के ठोस हैं। आप जीव विग्यान में सजीवों के वर्गी करंड से परिचित ही हैं। उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। अफ्यवों, योगिकों और मिश्रणों के अंतर को समझना, विलियन के अनुपात जानना, निलंबन और कॉलाइट विलियन के बीच अंतर समझना, समांग द्रवों और विश्मांग द्रवों को प्रिथक करने की अवधारना को समझना, वायू के अव्यवों के प्रिथक करन को समझना, पदार्थों का वर्गी करन पदार्थ पदार्थ एक द्रव्वे होता है, जिसकी सनचना समान होती है इसकार्थ ये हुआ कि पदार्थ चाहे जहां भी पाया जाए, वो सदैव समान रहता है ये सभी पदार्थ हैं, क्योंकि आप उन्हें जहां भी पाएंगे, उनकी सनचना सदैव समान रहेगी। सभी अवियव और सभी योगिक पदार्थ कहे जाते हैं। अवियव वे पदार्थ होते हैं, जो एक प्रकार के परमाणूं से बने होते हैं। इस समय कुल 113 ग्याद अवियव हैं, जिन में से ज्यादा तर धात हुए हैं। आवर्त सानणी में दिये गए चिन ग्याद अवियवों को व्यक्ति करते हैं। परमाणूं भी छोटे कड़ों से बने होते हैं, लेकिन उन्हें सामाने रासायनिक तरेके से विभाजित नहीं किया जा सकता। योगिक और प्रावस्था योगिक वेपदार्थ होते हैं जो एक से अधिक प्रकार के परमाणूं से बने होते हैं, जैसे जल, हैडोजन और ऑक्सीजन परमाणूं से मिलकर बना होता है। कार्बन डायोकसाइड, कार्बन और ऑक्सीजन परमाणूं से मिलकर बनी है। खाने वाला नमक सोडियम और क्लोरीन परमाडूं से मिलकर बना है। योगिक मिश्रन से अलग होते हैं जिसमें वे रासाइनिक रूप से जुड़े होते हैं। अव्यवों के विपरीत योगिकों को समान योगिक अभिक्रियाओं से अपघडित किया जा सकता है या तोड़ा प्रावस्था पदार्थ का वो क्षित्र जिसका अपना सौतंत्र गुण धर्म हो उसे प्रावस्था कहते हैं। चौकलेट बिस्किट के टुकडे में आटे और चौकलेट के टुकडे का गुण धर्म भिन होता है। इसलिए वे भिन प्रावस्था को व्यक्त करते हैं। शुद्ध स्वण जोकी एक अव्यव है उसमें सिर्फ एक प्रावस्था होती है. इटेलियन ट्रेसिंग में कई प्रावस्थाएं होती हैं जबकि लवण युक्त जल के विलियन में केवल एक प्रावस्था हो सकती है. समांगी पदार्थ और मिशनन समांगी पदार्थ कोई भी पदार्थ जिसमें केवल एक प्रावस्था हो उसे समांगी पदार्थ कहते हैं. हाइडोजन जैसे अव्यव और चीनी जैसे मिश्रण और लवण जल जैसे विलियन को समांगी माना जाता है क्यूंकि वे एक समान होते हैं. एक सेंपल के सभी क्षित्र, सेंपल के सभी दूसरे क्षित्रों के समान होते हैं मिश्रण मिश्रण दो या अधिक पदार्थों से मिलकर बने होते हैं, जो भौतिक रूप से जुड़े होते हैं विशेश मिश्रण अलग-अलग सेंपल में भिन्न भिन्न हो सकता है कुछ मिश्रण इतने अच्छी तरह मिले हुए होते हैं कि उन्हें केवल एक प्रावस्था से बना समांगी माना जाता है दूसरे मिश्रण जो एक से अधिक प्रावस्था से बने होते हैं उन्हें विश्मांगी मिश्रण कहते हैं विलियन विलियन विशेश प्रकार के समांगी पदार्थ होते हैं क्योंकि वे योगिक से भिन्न होते हैं विलियन के भाग भातिक रूप से जुड़े होते हैं ना कि रासायनिक रूप से जब आप एक गिलास लवण जल डालते हैं, तो लवण जल के साथ रासाइनी का भिक्रिया नहीं करता दोनों भाग आपस में इतनी अच्छी तरह मिल जाते हैं कि प्राप्त विलियन को एक समान कहा जाता है आईस टी, कॉफी, मिश्रधातू और जो हवा हम शौस के रूप में लेते हैं, सभी विलियन का उदारण है विलियन दो भागों से मिलकर बनते हैं, विले जो खुलते हैं और विलायक जो खुलाते हैं लवण जल में नमक विले है और जल विलायक है विश्मांगी मिश्रन एक से अधिक प्रवस्थाओं से मिलकर बने होते हैं और उन्हें भातिक रूप से प्रथक किया जा सकता है। पहले उलेक किया गया चौकलेट, बिस्किट, टास्ट, सलाद और मुनक का भूसी अनाच का कटोरा विश्मांगी मिश्रन के उचित उधारण हैं। अवियव अवियव एक साधारण पदार्थ होता है, जिसे सामान ने रासाइनिक तरीकों से और ज्यादा विभाजित नहीं किया जा सकता। कार्बन, हाइडोजन, आईरन इत्यादी अवियव के कुछ उधारण हैं। मनिशकों घ्याद अवियवों की संखिया एक सोनौ है, जुरेनियम सबसे भारी अवियव है और हाइडोजन सबसे हलका अवियव है। प्रतेक अवियव एक दूसरे से भिन होता है, क्यूंकि प्रतेक अवियव का एक विशेश प्रकार का पर्माणू होता है। यह आकृती एक अवियव A और दूसरा एक अवियव B के पर्माणूं को व्यक्ति करता है। एक अवियव को इससे छोटे पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता, क्योंकि पर्माणूं अविभाजि होते हैं। जब दो अव्यव मिलते हैं तो पर्माणू ना तो जन मिलेते हैं ना ही नश्ट होते हैं। अतहा प्राप्त पदार्थ का भार मूल अव्यवों के द्रव्यमान के बराबर होता है। यदि एक अव्यव A का पर्माणू अव्यव B के पर्माणू के साथ जुड़ता है, तो परिणाम सो रूप प्राप्त यौकिक अणू में द्रवेमान का अनुपात समान होता है. अतहा, यदि A का एक पर्माणू B के दो पर्माणूं से संयुक्त होता है, तो परिणाम सो रूप प्राप्त अनुप में A और B एक अनुपात दो यानि द्रवेमान के आधार पर में होंगे, जसागी चुत्र में दिखाया गया है. एक मिश्रण में हाला की पर्माणू संयुक्त नहीं होते और वे किसी भी अनुपात में हो सकते हैं. योगिक योगिक शुद्ध पदार्थ होते हैं, जो दो या अधिक अव्यवों के एक निश्चित अनुपात में मिलने से बनते हैं. एक योगिक में दो या अधिक प्रकार के पर्माणू होते हैं, जो एक नया अनुपात बनाने के लिए रासाइनिक रूप से संयुक्त होते हैं. जल ऐसे ही शुद्ध योगिक का उधारन है, जो हाइडोजन और ऑक्सीजन के दो अनुपात एक आयतन या एक अनुपात आठ द्रवेमान के मिलने से बनता है. हाइडोजन और ऑक्सीजन गैस के रूप में उपस्थित अव्यव के अनुपात हैं, लेकिन विशेश इस्तिवें हाइडोजन के दो पर्माणूं को ऑक्सीजन के एक पर्माणूं से संयुक्त किया जाए, तो जल के अनुपात निर्माण होता है. अताहा जल एक योगिक है योगिक विशेश करजल दो अव्यवों को हाइडोजन और ऑक्सीजन को एक अनुपात आठ द्रविमान में मिलाने से बनता है. योगिक समांगी पदार्थ होते हैं, जिनमें दो या अधिक अव्यव द्रविमान के एक निश्चित अनुपात में संयुक्त होते हैं. योगिक के उधारण हैं साधारण नमक कारवन डायॉकसाइड इत्यादी. अव्यव और योगिक में विभेद मिश्रण वायू कई गैसों का मिश्रण है. इसमें ऑक्सीजन, नाइट्रोजन जैसे अव्यव तथा सी ओ टू और जलवाश्प जैसे योगिक होते हैं. गतिविधी एक परतन में आइरन और सल्फर का मिश्रण लिया गया है. इस मिश्रण के समीप एक चुमबक लाया जाता है. मिश्रण के साथ क्या होगा? केवल आइरन का बुरादा चुमबक की तरफ आकरशित होगा. मिश्रण में कारबन डाइस सल्फाइट मिलाईए. आपने क्या देखा? सल्फर के कण घुल जाते हैं, जबकि आइरन का बुरादा आप्रभावित रहता है. इस गतिविधी से आप क्या समझते हैं? हम समझ सकते हैं कि मिश्रण के मूल संगटक अपना स्वतंत्र गुन धर्म बनाए रखते हैं. यहां आइरन चुमबक के प्रती आकरशित होने का अपना गुन बरकरार रखता है. और सल्फर कारबन डायोकसाइट में घुलने की अपनी प्रकृती बरकरार रखता है. मिश्रण को समांगी या विश्मांगी के रूप में वर्गी क्रित किया जाता है. विलियन वहवहारिक तौर पर समांगी मिश्रण होते हैं. समांगी और विश्मांगी मिश्रण एक विश्मांगी मिश्रण समानता नंगी आखों के प्रतेक्षव होता है. यह दो भिन प्रकार के पदार्थों, लवण और काली मिर्च, तेल और सिर का इत्यादी का मिश्रण होता है, जो की भिन भौतिक अवस्थाओं, द्रव और गैस अवस्था में हो सकते हैं या नही भी हो सकते हैं। समांगी मिश्रण नंगी आँखों से देखने पर एक ही पदार्थ दिखाई देता है। इस कार्थ है कि केवल एक भौतिक अवस्था यानी केवल ठोस या केवल द्रव इत्यादी प्रत्यक्ष होती है। और दो या अधिक पदार्थ इस प्रकार मिलाए जाते हैं कि नंगी आखों से अलग-अलग पदार्थों को पहचानना असंभव होता है. इसका एक उधारन है कृत्रेममकःण. आमत्वर पर कृत्रेममकःण तीन तरह के पदार्थों से बना होता है. हाला कि तीनों पदार्थ मिलकर एक ऐसा पदार्थ बनाते हैं जो एक पदार्थ दिखता है योगिक और मिश्रण के बीच विभेद गतिविधी मिश्रण और योगिक के बीच अंतर का अध्ययन करने के लिए एक चीनी मिट्टी के बरतन में 56 ग्राम आईरन का बुरादा लीजिए इसमें 32 ग्राम सलफर चून मिलाईए इन्हें अच्छी तरह से मिलाईए एक दूसरे चीनी मिट्टी के बरतन में 56 ग्राम आईरन और 32 ग्राम सलफर चून लीजिए इस बर्तन को उच्छ तापमान तक गर्म कीजिए अब आपने क्या देखा? अब एक चुम्बक लीजिए इसे दोनों बर्तनों के उपर से ले जाएए अपने प्रेक्षन को दर्ज कीजिए जब आइरन का बुरादा और सल्फर चून को चीनी मिट्टी के बर्तन में लिया जाता है तो वे एक मिश्रन बनाते हैं आइरन और सल्फर परसपर मिलते नहीं है आइरन और सल्फर दोनों अपना स्वादंधर गुण धर्मु बनाए रखते हैं जब हम मिश्रन के समीप एक चुम्बक लाते हैं तो आयरन का बुरादा चुम्बक की प्रती आकर्शित होता है। विलियन दो या अधिक पदार्थों का मिश्रण एक विलियन, एक निलंबन या कॉलाइट हो सकता है। जब शुद्ध पदार्थ आणविक परमाणों या आयन आकार के होते हैं, तो पदार्थ की अवस्था को आणविक प्राकिर्णन की अवस्था कहा जाता है। एक विलियन दो या अधिक पदार्थों का समांगी आणविक प्राकिर्णन होता है। इसे इस रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है कि विलियन दू या अधिक पदार्थों का एक समांगी मिश्रण होता है। समांगी का आर्थ है कि सभी जगह एक समान। अतहा वो विलियन जो समांगी मिश्रण हो उसका संगठन हर जगह समान होगा। शक्कर का विलियन इस पश्टता तरल होता है और हम शक्कर के टुकड़ों को जल के अड़वों से सूख्ष्म दर्शी से भी अलग नहीं कर सकतें। विलियन के कुछ उधारण हैं लवन युक्त जल, शक्कर का विलियन, कौपर सलफेट और एसिटिक अम्ल का जल में विलियन यानी सिर्का। वह तरल जिसमें पदार्थ घुलते हैं उन्हें विलायक कहते हैं। वह पदार्थ जो विलायक में घुलकर विलियन बनाते हैं उन्हें विलय कहते हैं। शक्कर के विलियन में शक्कर विलय है। जल विलायक है। समाने तह किसी भी विलियन में विलय की मात्रा विलाय की मात्र से कम होती है विलियनो के प्रकार विलियनो को घुले हुए विलय की मातरा के आधार पर वर्गी क्रित किया जा सकता है असंत्रिप्त विलियन वह विलियन है, जिसमें विलियन का तापमान बढ़ाए बिना और विलय मिलाया जा सकता है। संत्रिप्त विलियन वो विलियन है जिसमें एक नियत तापमान पर विलय की अधिकतम मात्रा गुल चुकी है। संत्रिप्त विलियन में खुले हुए और नहीं खुले हुए विलय की मात्रा परस पर साम्मे में होती है. पूर्ण संत्रिप्त विलियन वह विलियन होता है, जिसमें विलय की मात्रा संत्रिप्त सांद्रता से अधिक होती है. विलियन का गुण एक सच्चा विलियन समांगी मिश्रन होता है। विलियन स्थिर होता है और यदी हिलाया ना जाए, तो विले कण नीचे नहीं बैठते। निलंबन कुछ पदार्थ द्रव में नहीं खुलते। ऐसे पदार्थों के छोटे कण द्रव में निलंबित रह जाते हैं। जैसे की रेथ, कीचड, जल में निलंबित रह जाते हैं। इसी प्रकार ठोस गैस में भी निलंबित रह सकते हैं। इन मिश्रनों को निलंबन कहते हैं। निलंबन एक विश्मांगी मिश्रन होता है। जिसमें ठोस के छोटे कण, द्रव या गैस के पूरे द्रवेमान में घुले बिना निलंबित रहते हैं। निलंबन के गुण धर्म निलम्बन एक विश्मांगी मिश्रण होता है जिसमें ठोस के छोटे कण, द्रव या गैस के पूरे द्रवेमान में घुले बिना निलम्बित रहते हैं. निलम्बन में कण सामाने आखों से दिखाई देते हैं, कणों का व्यास दसकी घात घटा पांच सेंटिमीटर होता है, विलियन में कणों को द्रव से अलग छान कर किया जा सकता है, स्थिर रखने पर निलम्बन के कण नीचे बैठ जाते हैं. कॉलाइट कॉलाइट विलियन देखने में समांगी लगता है, किन्तु उचक्षमता वाले सूक्ष्म दर्शी से देखने पर यह वास्तों में विश्मांगी होता है. कॉलाइट सच्चे विलियन और निलम्बन के मद्ध होता है. कॉलाइड वह विलियन होता है जिसमें विले के कण का आकार सच्चे विलियन से बड़ा किन्तु निलंबन से छोटा होता है इस तालिका में कुछ कॉलाइडों के सामान ने उधारण दिये गए है टिंडल प्रभाव कॉलाइड अपने से गुजरने वाले प्रकाश को फैला देता है इस कार्थ है कि कॉलाइड से होकर गुजरने वाली प्रकाश की किरण दिखती है यदि अधिरे कमरे में रखे कॉलाइड से प्रकाश की किरण गुजरे तो प्रकाश का पत्ध कॉलाइड कड़ों द्वारा प्रकाश के फैलाओ के कारण देखा जा सकता है इसी प्रकार का प्रभाव तब भी देखा जा सकता है जब प्रकाश की किरण धूल भरे वायू से हुकर गुजरती है कोलाइड कड़ों द्वारा प्रकाश के फैलाई जाने की परिखटना को टिंडल प्रभाव कहते हैं यह प्रभाव सच्चे विलियनों में नहीं दिखाई देता द्रवों में टिंडल प्रभाव लेजर पॉइंटर की सहयता से आसानी से देखा जा सकता है यदि आप दूद को इतना पतला करें कि यह लगभग पारदर्शी हो जाए या आपके पास किसी प्रकार का विलियन हो जैसे की कुलाइडल सिल्वर तो लेजर की किरण द्रव से गुजरते हुए आसानी से देखी जा सकती है मिश्रण और दो अमिश्रणिये द्रवों का प्रथक करन एक मिश्रण के घटकों को प्रथक करना विस्मागी मिश्रण को समान भौतिक विधी जैसे हाथ से चुन कर छान कर इत्यादी से प्रथक किया जा सकता है लेकिन मिश्रण के घटकों को अलग करने के लिए विशेश विधीयों की आविशकता होती है दो अमिश्रणिये द्रवों का प्रथक करण प्रथक करण कीब दोरा किया जा सकता है गति विधी एक प्रथक करण कीब लीजिए और इसमें डाय थिल इथर लीजिए इसे कुछ तेर स्थेर छोड़ दीजिए डाय थिल इथर और जल की परत प्रथक हो जाती है कीप के नीचे एक फ्लास्क रखिए और उपर से स्टॉपर हटा कर स्टाप कर्क को खोल दीजिए जल की निचली परत को बाहर निकाल दीजिए जब डाये थल इथर स्टॉप कार के पास पहुँचे तो प्रिथक करण कीप के स्टॉप कार को बंद कर दीजिए दो मिश्रणिये द्रवों का आस्वन विधी से प्रथक करण गती विधी एक आस्वन फ्लास्क में एसिटोन और जल लीजिए एक चिदर में थर्मा मीटर डालिए फ्लास्क के बगल की नलिका को लाइबिक के दोहरी दिवारवाले संखनक से जोड़िए गैस पर्णर की साहता से द्रव को गर्म कीजिए एसिटोन वाश्पिक क्रित होता है वाश्पन से प्राप्त वाश्प संखनक के बगल के भाग में एक अत्रित होता है संखनक में बहता हुआ शीतल जल एसिटून को द्रफ के रूप में संखनित कर देता है, जो की ग्रहिता में एकत्रित होता है फिलास्क में जल शेश रह जाता है उर्धव पातन अमोनियम क्लोराइड कपूर इत्यादी पदार्थ गर्म करने पर ठोस से सीधे गैसी अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं ऐसे पदार्थों के लिए उर्धव पातन की विधी प्रियोग की जाती है और्द्व पातन वह प्रक्रम है जिसमें ठोस सीधे गैसी अवस्था में परिवर्तित हो जाता है गतिविधी एक चीनी बर्तन में रेत और आयोडीन का मिश्रण लीजिए बर्तन को उल्टे कीप से ठक दीजिए बर्दर की साहता से मिश्रण को धीमे धीमे गर्म कीजिए कीप से आयोडीन वाश्प की बैगनी रंग की लव उठती हुई साफत और पर देखी जा सकती है आयोडीन वाश्प कीप में संगनित होकर ठोस रूप में एक अत्रित होता है जब बर्तन के मिश्रन से वाश्प निकलनी बंद हो जाए तो गर्म करना बंद कर दें। शुद्र आयोडीन क्रिस्टल निकल चुके हैं। आ उर्थो पादनिये रेत बर्तन में शेश रह जाती है। आयोडीन ऐसे पदार्थ का सामान उधारण है जो प्रतक्षिता कमरे के तापमान पर धीरे धीरे ओर्थो पादित होता है। क्रिस्टली करन किसी पदार्थ के गर्मविलियन को ठंडा करने पर वहाँ उसी पदार्थ का शुद्ध क्रिस्टल प्रदान करता है। गतिविधी, बीकर में एक सो एमल पानी लीजिए, तनु सलफरिक अमली की कुछ बूंदे डाल कर विलियन को अमली कृत कीजिए, पानी को गर्म कीजिए, जब यह उबलना शुरू कर दे, तो इसमें कौपर सलफेट चून को धीरे धीरे तब तक मिलाईए, जब तक की संत्रि पुड़े समय बाद आफलियन में कौपर सलफेट के नीले रंग के चमकदार क्रिस्टल देख पाएंगे. रासाइनिक परिवर्तन यदि पदार्थ की भौतिक वस्था में परिवर्तन हो, तो इसे रासाइनिक परिवर्तन कहते हैं. उधारण एक जल तथा खाना पकाने वाले तेल दोनों द्रफ हैं, लेकिन उनका रासाइनिक गुण धर्म भिन्न है. उनकी गंध और ज्वलन शीलिता भिन्न है. हम जानते हैं कि तेल हवा में जलता है, जबकि जल आग को बुझाता है. तेल का रासाइनिक गुण उसे जल से भिन्न बनाता है. उधारण दो जलना एक रासाइनिक परिवर्तन है. जलने की प्रक्रिया में एक पदार्थ दूसरे से क्रिया करके अपने रासाइनिक संगठन में परिवर्तन लाता है. रासाइनिक परिवर्तन पदार्थ के रासाइनिक गुण धर्मों में परिवर्तन लाता है तथा हम नया पदार्थ पाते हैं रासाइनिक परिवर्तन को रासाइनिक प्रतिक्रिया भी कहा जाता है सारा अंश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं पदार्थ को मुख्यता अवियव, यौगिक और मिश्रन के रूप में वर्गी कृत किया जाता है अवियव वे पदार्थ हैं जो केवल एक तरह के परमानूं से बने होते हैं यौगिक वे पदार्थ हैं जो एक से अधिक प्रकार के परमानूं से बने होते हैं मिश्रन दो या अधिक प्रकार के पदार्थों के भातिक रूप से मिलने से बनते हैं एक विलियन दो या अधिक पदार्थों का समांगी आणविक फैलाव होता है वह द्रव जिसमें पदार्थ घुलता है उसे विलायक कहते है वह पदार्थ जो विलायक में घुलता है उसे विलाय कहते है विलियन को असंत्रिप्ट, संत्रिप्थ और पूर्ण संत्रिप्थ के रूप में वर्गिक्रित किया जाता है निलंबन एक विश्मांगी मिश्रण होता है, जिसमें ठोस के छोटे कण, द्रव या गैस के पूरे द्रवेमान में घुले बगएर निलंबित रूप से विद्धिमान रहते हैं एक कॉलाइड सच्चे विलियन और निलंबन के मद्धे होता है कॉलाइड एक विलियन होता है, जिसमें विले के कण सच्चे विलियन से बड़े होते हैं, लेकिन निलंबन के कणों से छोटे होते हैं